इंदौर समेत मंदसौर, नीमच, शाजापुर आदि इलाकों की मंडियों में पिछले तीन से चार महीनों से लहसुन पच्चीस हजार रु से तीस हजार प्रति क्विंटल के भाव से बिक रहा है। इस बीच राजस्थान की मंडियों में चीन से आने वाली लहसुन की आवक भी हो रही है, जो प्रदेश की सीमा से सटे हुए बाजारों में 20 से बाईस हजार रुपये प्रति क्विंटल बिकने आया है। ऐसे में प्रदेश के जो लहसुन व्यापारी 25 से तीस हजार के भाव में लहसुन स्टॉक कर चुके हैं, उन्हें बड़ा नुकसान होने की आशंका है। मंडी व्यापारियों का कहना है कि चीनी लहसुन की एंट्री से उन्हें प्रति क्विंटल पाँच हजार से सात हजार रुपये तक नुकसान हो सकता है। यही स्थिति लहसुन उत्पादक किसानों की है, जिन्हें चीनी लहसुन के कारण अपनी उपज सस्ते में बिकने की आशंका है। लिहाजा मंगलवार से इंदौर समेत मालवा क्षेत्र की कई लहसुन मंडियों में विरोध करते हुए व्यापारियों और किसानों ने लहसुन की बिक्री नहीं होने दी। इसके अलावा जो किसान अपना लहसुन लेकर आए थे, उन्हें भी हड़ताल के कारण वापस लौटना पड़ा। व्यापारियों और किसानों का आरोप है कि चीनी लहसुन के मध्य प्रदेश में आने से लहसुन उत्पादक किसान और मंडी व्यापारियों को करोड़ों का नुकसान होगा, जिसे किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इधर लहसुन मंडी के प्रभारी संजय यादव ने कहा, भारत में चीन से आने वाले लहसुन पर पहले से प्रतिबंध है। संभवत चोरी छिपे यह लहसुन राजस्थान की मंडी के बाद प्रदेश की मंडियों में लाया जा रहा है, जिसका किसान विरोध कर रहे हैं। इसी के चलते इंदौर मंडी में हड़ताल रही। मध्य प्रदेश में लहसुन का उत्पादन पचास हजार बोरी है, जबकि राजस्थान में तीस हजार बोरी लहसुन का उत्पादन होता है। हिमाचल प्रदेश और कश्मीर की लहसुन की आपूर्ति भी धीरे धीरे कम हो रही है। हालांकि कुल उत्पादन उपभोक्ताओं की मांग को पूरा करने के लिए पर्याप्त नहीं है। यही वजह है कि नेपाल के रास्ते करीब डेढ़ मिलियन टन लहसुन की आवक भारत में होने का आरोप है, जिसके कारण देश में लहसुन की कीमतों में गिरावट होने की संभावना है। हालांकि मंडी प्रशासन का कहना है कि भारत में चीन की लहसुन की बिक्री पर पहले से प्रतिबंध है। जो लहसुन लाया जा रहा है वह चोरी छुपे लाया गया है। दरअसल केंद्र सरकार लहसुन की बढ़ती कीमतों को रोकने के लिए चीन से लहसुन मंगवा रही है, जिसका किसान संगठन विरोध कर रहे हैं। भारत में चीनी लहसुन के आयात पर कई वर्षों से प्रतिबंध है, लेकिन चीनी लहसुन के बिकने से व्यापारी और किसान नाराज हैं। आशंका है कि लहसुन चीन से तस्करी कर कंटेनरों से लाने की संभावना है और सरकार इस मामले की जांच करे और आयात बंद करे। यह भी सवाल उठाए गए हैं कि चीनी लहसुन कौन लाया है और अधिकारियों ने इसकी अनुमति क्यों दी। गोदाम में चाइनीज लहसुन पकड़े जाने की अफवाह उड़ी है। व्यापारियों को संदेह है कि भारत के प्रतिबंध की अनदेखी कर कई टन लहसुन चीन के रास्ते दूसरे देशों से भारत में डंप किया गया है। किसानों की मांग है कि अन्य किसी भी देश से लहसुन के आयात पर पूर्ण रूप से रोक लगाई जाए। किसानों ने कहा कि अगर चाइना व अन्य देश से लहसुन के आयात पर तुरंत रोक नहीं लगाई गई तो किसान को भारी नुकसान का सामना करना पड़ेगा। अगर किसान को आर्थिक नुकसान हुआ तो इसका खामियाजा सरकार को उठाना पड़ेगा। वर्तमान में लहसुन की डिमांड के चलते भाव में तेजी देखी जा रही है।
पच्चीस से तीस हजार रुपये प्रति क्विंटल तक भाव पहुंच गए हैं। लहसुन के ऊपर सरकार की क्या नीति है, स्पष्ट करें। किसानों का कहना है कि सरकार किसानों के साथ न्याय नहीं कर रही है, अन्य देशों से लहसुन आयात करना गलत है। किसानों का कहना है कि लहसुन की एक खासियत है कि यह मसाला तो है, लेकिन सब्जी की तरह है, इसे स्टोर करके नहीं रखा जा सकता है। कुछ दिन में यह खराब हो जाता है। इसका स्टॉक तभी किया जा सकता है जब डिहाइड्रेशन करके लहसुन से पानी को सोख लिया जाए। लहसुन की डिमांड साल भर रहती है, लेकिन इसके मंडी में आने का समय सात से आठ महीने होता है। वर्तमान में डिमांड बनी हुई है, सप्लाई के मुताबिक मांग ज्यादा है। इसके अलावा हर महीने इसकी ज़रूरत रहती है। Bureau report, market times TV.